Welcome back to the channel guys. अगर आप मेरे चैनल पे पुराने वीडियो भी देखे तो आपको याद होगा कल ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मोसाद अपने तरफ से ये जो वार का जो स्टाइल है इसको एक नेक्स्ट लेवल पे ले गया था। कैसे? एग्जैक्टली मोसाद ने अपने तरफ से एक डिवाइस इंप्लीमेंट किया था pager के अंदर, जिसके वजह से जो hezbollah के मिलिटेंट्स थे उन लोगों का एक साथ 3000 मिलिटेंट्स के ऊपर अटैक हुआ और आगे जाके वो लोग का जो हालत है वो काफ़ी ख़राब हो गया। ऑन the other side दुनिया में कोई भी कंट्री ऐसा कुछ स्टेप सोचा भी नहीं था और मोसाद ने अपने तरफ से ये जो वार है, जो प्रेजेंटली हम लोग देखते हैं कि ये वार धीरे धीरे जाके न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी या फिर उसके नेक्स्ट लेवल पे जाने का कोशिश कर रहा है। On the other side Mossad अपने तरफ से एक अलग ही एक विंग स्टार्ट किया और इस विंग में मोसाद अपने तरफ से जो सक्सेसफुल हुआ वो पूरा दुनिया को हैरान कर दिया कि भाई ऐसा भी हो सकता है। तो ये तो था पास्ट का कहानी के हम लोगों को ये सब देखने को मिला, मोसाद ने ये सब किया और मोसाद का हमेशा जो टेक्नोलॉजी है वो एडवांस टेक्नोलॉजी रहता है, जिसके वजह से ही israel हर किसी कंट्री के साथ कभी भी कुछ होता है तो आगे जाके उसके साथ पंगा ले लेता है। तो इस pager अटैक के बाद अभी जो क्वेश्चन अराइज करता है भाई इसका नेक्स्ट लेवल क्या है, क्योंकि मोसाद हमेशा हम लोगों को कुछ नया नया दिखाता रहता है। ऑलरेडी हम लोग ये pager अटैक देख लिए, अब हम लोगों का भी उम्मीद बढ़ जाता है कि भाई मोसाद नेक्स्ट क्या करेगा और इस उम्मीद पे मोसाद कंप्लीटली खड़ा उतरा है। मोसाद ने अपने तरफ से जो नेक्स्ट लेवल है वो भी दिखा दिया। पहले हुआ था pager अटैक और अभी लेबनान के जो hezbollah मिलिटेंट्स है उन लोगों के ऊपर डिफरेंट टाइप ऑफ अटैक्स हुआ है, जिसमें जो वॉकी टॉकी है वो बास्ट किया है, जो रेडियो है वो बास्ट किया है, जो सोलर पैनल्स है वो बास्ट किया है। ऑन the other side अगर देखा जाए बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो है वो कम्प्लीटली अपने तरफ से ब्लास्ट किया है, जिसके वजह से ऑलरेडी 500 मिलिटेंट्स जो है वो ऑलरेडी घोर तरह से इंजर्ड है। ऑन the other side 15 जो hezbollah मिलिटेंट्स थे उन लोगों का डेथ हो गया। तो इसके पीछे एग्जैक्टली क्या रीजन है और मोसाद कैसे ये किया? आज के डेट में अगर देखा जाए मोसाद काफ़ी एडवांस है, मगर hezbollah जो है वो अपने आप को कभी एडवांस किया ही नहीं है। क्यों? उसके पीछे भी एक रीज़न है। hezbollah हमेशा लॉन्ग टर्म का नहीं सोचता है या फिर फ्यूचर का नहीं सोचता है। जो सोच हम लोग को देखने को मिलता है israel के तरफ से या फिर मोसाद के तरफ से। On the other side Hezbollah जो है वो अभी भी पुराना जो टेक्नोलॉजी है वो यूज़ करता है, क्योंकि उन लोगों का कहना है कि भाई ये ऐसा टेक्नोलॉजी है, ये टेक्नोलॉजी कोई डिकोड नहीं कर सकता है। On the other side Israel का जो इतना तीस मार खा सब IT में बैठे हैं वो लोग भी हम लोग को ट्रैक नहीं कर पाएगा अगर हम लोग ये सब टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे। और ये जो स्टेटमेंट है ये मोसाद के दिल में लग गया कि भाई ये लोग ऐसा चीज़ यूज़ कर रहे हैं जिसको हम लोग डिकोड ही नहीं कर सकते, इतना पुराना टेक्नोलॉजी होगा तो हम लोग इसको कैसे डिकोड करेंगे। तो डिकोड करने का तो कोई चांसेस ही नहीं है क्योंकि वो टेक्नोलॉजी उस लेवल का है। आप सोचिए अगर कोई जो pager यूज़ करता है वो आज से लगभग 20-30 साल पहले ही यूज़ होता था, वो टेक्नोलॉजी अभी भी यूज़ कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली मोसाद कैसे इसको डिकोड करेगा। तो मोसाद ने देखा कि हम लोग अगर ये जो टेक्नोलॉजी है इसको डिकोड नहीं कर पाते तो हम लोग जाके इसका जो मैन्युफैक्चर है उन लोगों को डिकोड करते, मतलब, मतलब वो सारे कंपनीज को हम लोग कॉन्टैक्ट करते हैं जो लोग ये डिवाइस बनाते हैं।
तो मोसाद ने अपने तरफ से डिफरेंट जो कंपनीज है, मेनली ये जो कंपनीज है ये ताइवान से है बिलोंग करता है, on the other side Hungary और यूरोप के डिफरेंट पार्ट से ये सारा जो कंपनीज है वो लोग बिलोंग करते हैं। तो अपने तरफ से मोसाद इन लोगों को कांटेक्ट किया और उन लोगों के जो डिवाइस वो लोग मैन्युफैक्चर कर रहे हैं उसमें एक अलग सा डिवाइस ऐड कर दिया। सोचिए कि अगर आप रेडियो खरीद रहे हैं तो उसके अंदर से एक अलग डिवाइस लगा दिया, अगर आप pager खरीद रहे हैं तो उसके अंदर भी एक छोटा सा डिवाइस अलग से लगा दिया, और अगर आप कोई वॉकी टॉकी खरीद रहे हैं या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस खरीद रहे हैं तो उसके अंदर वो मोसाद ने अपने तरफ से एक डिवाइस लगा दिया। इसके लिए हो सकता है कि वो लोग अपने तरफ से वो कंपनी को कुछ एक्स्ट्रा पे किया है या फिर अपने तरफ से वो जो कंपनीज है उन लोगों को खरीद दिया है, फिर अपना मैन्युफैक्चरिंग किया है या जो भी हो। तो मोसाद अपने तरफ से पूरा अपडेटेड न्यूज़ कलेक्ट किया कि कहाँ से hezbollah ये सारा डिवाइस खरीदता है, और मोसाद ने अपने तरफ से अपना जो स्पेशल डिवाइस है वो इन सारे डिवाइस के अंदर में इंस्टॉल कर दिया। पहला दिन मतलब 17 सितंबर को हम लोग को देखने को मिला कि एक साथ मोर देन 3000 pager ब्लास्ट किया, जिसके वजह से मोर देन 3000 hezbollah मिलिटेंट्स बहुत ही गहरी तरह से इंजर्ड हो गए। ऑन द अदर साइड हो सकता है कि उनमें से किसी का डेथ भी हो गया हो। तो ये सब देख के दुनिया सोच रहा था कि भाई मोसाद ने क्या नेक्स्ट लेवल काम कर दिया। ऑन द अदर साइड बहुत कोई ऐसा भी है, वो लोग सोच रहे थे कि अगर मोसाद अभी ये कर रहे हैं तो नेक्स्ट लेवल क्या हुआ। नेक्स्ट डे ही हम लोग को नेक्स्ट लेवल देखने को मिला। पहले था आपका सिर्फ pager और दूसरा दिन walkie talkie, radio, solar panels और भी डिफरेंट जो इलेक्ट्रिक डिवाइस है वो ब्लास्ट करने लगा, जिसके वजह से मोर देन 500 मिलिटेंट्स जो है वो घोर तरह से इंजर्ड हो गया और 15 का तो डेथ ही हो गया। तो नो डाउट hezbollah जो है वो एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। ऑन द अदर साइड अभी अगर देखा जाए hezbollah कंप्लीटली शॉक्ड है। वो लोग तो पानी पीने से भी डर रहे हैं कि भाई अगर पानी पीने जाए तो हो सकता है ये बोतल जो है ये ब्लास्ट कर दे। ऑन द अदर साइड वो लोग कभी भी कहीं भी छुप रहे हैं, वो लोग पहले चेक कर रहे हैं कि भाई इस घर में क्या क्या डिवाइस है और वो डिवाइस कब खरीदा गया था या फिर किससे खरीदा गया था, ये सब क्रॉस चेक किया जा रहा है। तो ये सब सुनने के बाद आप बोल ही सकते हो कि भाई ये जो कंपनीज है इन लोगों के ऊपर हो सकता है कि आगे जाके केस फाइल होगा या फिर लोग कंपनी को पूछा जाएगा। तो जब ये बात ये सारे कंपनीज को पूछा गया at that point of time they clean and clear denied कि भाई हम लोग अपना जो सामान है ऐसा कुछ बेचे नहीं थे और हम लोग का सामान में ये सब होता ही नहीं है, हम लोग को पता नहीं कि ये hezbollah कहाँ से ये सब सामान खरीदा जिसमें ब्लास्ट हो रहा है। वो लोग अपना पल्ला जो है वो क्लीन एंड क्लियर झाड़ लिया। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए दुनिया में जो सारे कंट्रीज है उन लोग का अलग अलग रिएक्शन देखने को मिला, मगर बहुत सारे कंट्रीज है जो इसमें कुछ रिएक्ट नहीं किया। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग देखें यूएस, चाइना, इंडिया, ये अपने तरफ से ये जो पूरा इंसिडेंट है इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं और वो लोग तक के तरफ से अभी भी कोई स्टेटमेंट नहीं आया। ऑन द अदर साइड जब हम लोग रशिया का बात करें तो पुतिन काफ़ी इसमें रिएक्ट किया है। पुतिन का कहना है कि ऐसा नहीं करना चाहिए था, ये बहुत ही गलत हुआ है hezbollah के साथ। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें israel के तरफ से क्लीन एंड क्लियर ये जो हमला है इसका जो जिम्मेदारी है वो लोग अपने तरफ से ये जो अटैक है इसका जिम्मेदारी कंप्लीटली ले लिया है। और वो लोग कहा कि भाई ये तो बस स्टार्टिंग है, अब आगे आगे बहुत कुछ होगा, अब क्या होगा वो कंप्लीटली डिपेंड करता है israel का जो दिमाग है, साथ ही साथ on the other side Mossad के ऊपर।
ये क्या होगा इसके लिए हम लोग को वेट करना पड़ेगा। ऑन द अदर साइड दुनिया भर के जो कंट्रीज है वो पहली बार इस तरह का अटैक देख रहा है जिसको लेके हर कोई हकचकित है कि भाई israel क्या सोचता है और क्या करता है। हम लोग आज के डेट में सोचते हैं कि भाई न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी चाहिए, न्यूक्लियर पावर चाहिए या फिर और केमिकल बॉम्ब्स चाहिए। On the other side Israel एक छोटा सा डिवाइस बनाया और उसी डिवाइस के भरोसे उन्होंने अपना जो दुश्मन है hezbollah, उन लोगों को कम्प्लीटली एक चौंका दिया, इस तरह का अटैक किया गया उन लोगों के ऊपर। अब जो क्वेश्चन अराइज कर रहे हैं एग्जैक्टली israel को क्या चाहिए, israel क्यों ऐसा किया। आज के डेट में अगर हम लोग देखें israel और लेबनान का जो बॉर्डर है, मतलब israel का नॉर्थ और लेबनान का साउथ पार्ट जो है, वहाँ हमेशा ये दोनों कंट्री के बीच में झगड़ा चलता है। एग्जैक्टली एक साइड में है israel और दूसरा साइड में है ये hezbollah के जो मिलिटेंट्स है उन लोग के बीच में। तो इसको लेके israel भी बहुत दिन से परेशान है और israel अपने तरफ से 60,000 जो israel के सिटीजन है उन लोगों को वहाँ से रेस्क्यू किया और डिफरेंट लोकेशन में उन लोगों को शिफ्ट किया, क्योंकि ये जो hezbollah के जो मिलिटेंट्स थे उन लोगों के ऊपर टारगेट किया जा रहा था। ऑन द अदर साइड बहुत पहले से ये झगड़ा चल रहा था, आज भी ये चल रहा है और हमेशा इन दोनों के बीच में वार जो है वो चलता ही रहता है। तो israel का प्रेजेंट जो प्लानिंग है वो है एक्सपैंड करना। israel के बेंजामिन नेतन्याहू ने भी ये बात साफ साफ बोल दिया है। On the other side US के प्रेसिडेंट ने भी ये बात साफ साफ बोल दिया है। डोनाल्ड ट्रंप जो इस बार इलेक्शन लड़ेगा, जो प्रेसिडेंट हो सकता है आगे जाके, उन्होंने भी ये बात साफ साफ बोल दिया है। israel को चाहिए एक्सपेंशन, मतलब जो बगल में जो भी ज़मीन है israel के पास, मतलब जो अलग अलग कंट्री का, वहाँ israel कब्जा करना स्टार्ट कर दिया। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं कि गाजा में ऑलरेडी israel ने ये स्टार्ट कर दिया। साथ ही साथ israel चाहता है कि भाई लेबनान का जो पार्ट है वो भी वो लोग कब्जा ले। ऑन द अदर साइड इसके बीच में अगर कोई भी आता है at that point of time Israel उसके साथ जो जंग है या फिर जो वार है उसमें कनेक्टेड हो जाता है। तो यही सोच रखते हुए israel जो है hezbollah के ऊपर ये अटैक किया था। नो डाउट ये जो अटैक है ये एक नया तरह का जंग छिड़ा है दुनिया के सामने और दुनिया के जो कंट्रीज है, डिफरेंट कंट्रीज, वो लोग भी अपने तरफ से ये अटैक को ऑब्जर्व कर रहे हैं और वो लोग देख रहे हैं कि एग्जैक्टली क्या डिवाइस है भाई, ऐसा क्या डिवाइस है जो जिससे इस तरह से अटैक भी किया जाए जिसको israel ने मतलब इन्वेंट किया है। तो अब जो क्वेश्चन अराइज करता है वो है hezbollah. क्या hezbollah israel को छोड़ देगा? नो डाउट hezbollah कभी भी israel को छोड़ने वाला नहीं है। ये जो वार है हो सकता है कि अभी israel थोड़ा सा आगे चला गया है। On the other side Hezbollah भी अपने तरफ से अपना जो पहाड़ है उसको फिर से इंक्रीज करेगा और फिर israel के ऊपर अटैक करेगा। तो ये जो चैप्टर ये इतना जल्दी खत्म होने वाला नहीं है, इसमें और भी एपिसोड ऐड होगा। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर इस रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है तो मैं आप लोगों के लिए एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। और अगर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग और वीडियोस देखना है तो आप मेरा YouTube channel that is Atanu Paul, A T A N U space P A U L में जाके आप देख सकते हैं। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस आपको वहाँ मिलेगा। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है, आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है उन तक पहुंचता है कि आपको क्या देखना अच्छा लगता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। और जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा बेल आइकन जो है उसमें क्लिक कर दीजिए, क्योंकि वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।